ये कभी मत सोचना कि हम समझ गए, कभी न सोचना स्वप्न में। सबसे बड़ी मूर्खता है यह सोचना कि हम समझ गए। तत्व विस्मरणात् भेकीवत, इतनी जल्दी तत्व ज्ञान भूल जाता है कलयुग के मनुष्यों का कि पता ही नहीं चलता क्या हमको सोचना चाहिए था और क्या सोचा और क्या कर डाला। तो शास्त्र कहते हैं आवृत्ति रसकृद उपदेशात, गुरु के उपदेश को बार बार आवृत्ति करो, उसकी बार बार चिंतन करो। वेद कहता है श्रोतव्यो मंतव्यो निदिध्यासितव्यो मैत्रेयी, सुनो फिर उसका चिंतन करो बार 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 बार, हजार बार, सौ बार नहीं, तब वो बैठेगा। अन्यथा मिथ्या अहंकार तुमको तो है, आ गया समझ में आ गया, अरे अब समझ में आ गया, अब क्या है, अरे आ तो गया फिर चला जाएगा। तो आवृत्ति चिंतन की, तो चिंतन करने की तो आवृत्ति आप लोग करेंगे नहीं साहब, मन के गुलाम है, लापरवाह है, हम जानते हैं। अगर करेंगे भी एक दो घंटे या एक दो दिन, उसके बाद भूल गया। इसलिए इस उपदेश को 24 घंटे में एक बार सुन लोगे तो उसका असर एक दिन तो रहेगा, उस दिन तो रहेगा। तो इसी प्रकार हर दिन उसका असर हो, होता रहेगा और हम गलती नहीं करेंगे, अपराध नहीं करेंगे, शरणागत रहेंगे, अपने आप अभ्यास होता रहेगा। इसलिए डेली एक बार सुन लो, दोपहर को, सवेरे, शाम, रात, कभी भी। और अब और सत्संगियों को भी कह दो कि इसको सुन लिया करो।
अगर एक दिन भी न सुना तो फिर गया, फिर जब कल सुन लेंगे, परसों सुन लेंगे, अरे तो मालूम तो है ही है सब हमको, फिर सुन लेंगे, अरे अब तो सब ठीक है, बस हो गया खत्म। आप लोग साधना जो करते हैं यहां से जाने के बाद ऐसे ही करते हैं, एक दिन किया, दो दिन किया, तीन दिन किया, बस छूटा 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 गया। इसलिए लापरवाही न हो, पंद्रह मिनट दस मिनट का समय चौबीस घंटे में निकाल करके इसको सुन लिया करो। न भूलो न भूलो मन पल छीन आधे।
न भूलो मन पल छिन आधे।